ते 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 नाली रामा महराज गेब हटिये कई हमारे हाथ से कुछ पिसल ना जाए महराज जिनने देखते ही हमारा दिल फिसल गया हाँ अब हमारे कहने का तात पर यह यह है कि हम यह भेट संपूर्ण रिदय से महराज को समर्पित करते हैं यह रेश्मी वस्त्र है और इन पर बहुत संदर कड़ाई का काम भी किया गया है अगर आप इस वस्तर की धोती बना के पहनेंगे लीजे धन्यवाद इस मुलायम मुलाय उफार के लिए धन्यवाद है तो आप यह भेट देने के लिए महराज से भेट करने आ गई हाँ हमारा सब कुछ किनी खातो है क्या हमारे कहने का ताथ परे यह है कि हम जो यह भेट लिखे आ है यह पूरी की पूरी महराज की तो है जी यह पूरी धोती हमारी बनेगी महारानीती रूमलंबा चलिए आप हमार साथ चलिए उद्यान में कुछ नए पुछप खिले हैं हम उन्हें चलकर निहारते हैं आये आये मारा सब महारानी जिन्ना देवी येदि हम बाहर उद्यान के रंगी फूल देखने जाएंगे तो आपको ज्यात है अंदर कितरे फूल खिल जाएंगे चोटी रानी समझे इससे अच्छा अफसा नहीं मिलेगा राज कुमारे को रंगी हाथ तो पकड़नेगा से अच्छव हमने महारानी जिन्ना देवी आपको त्वत्या नहीं बता रहे हमारी महाराणियों के समक्ष नहीं बोल पाई यही जो आपने हमें प्रेम पत्र भीजेते प्रेम पत्र? जिसे पढ़कर हम यह आपके पास खिचे चले आए हमने प्रेम पत्र लिखेते हम जानते हैं महाराज कि आप बहुत शर्माते हैं इसलिए आप जो हमसे कहें नहीं पाई आपने लिख दिया और हम तक प्रेम पत्र पहुंचाया है है ना? जी सत्य है सत्य है? सत्य यह है कि हम शर्माते हैं परंतु वो प्रेम पत्र को हमने हराज! आगे तब से ताजा और शुद्र सत्य तो यह है कि हमने सब तुल लिया वाह महराज, वाह क्या युप्टी निका लिए आपने? राज कुमारी को विजय नगर बलाने की यह क्या पागलपन है? हमने ऐसा कुछ नहीं किया सत्य कह रहे हम हम तामर पत्र पर लिख कर दे सकते हैं जो भे हो महराणी हमें बोलने दीजे हम महराज की तरह कोई प्रेम पत्र नहीं लिख रहे हैं जो आप हमें टोक रही है शांत हो जाएए आप आप बिना कारण के हम पर संदय कर रही है महराणी आपको कुछ भी कहने की कोई आवशक्ता नहीं हम से दूर रहना एक कांत खोजना प्रेम पत्र लिख कर दाच कुमारी को विजय नगर बुलाना कहां किसी संदय के गहरे में आता है महराणी चिन्ना देवी अच्छा वह आपने सब कुछ कह दिया अब तो हमारे कहने के लिए कुछ शेश बचा ही नहीं तो हमें क्या कहना चाहिए महराणी चिन्ना देवी चोड़ी महराणी आपको कुछ भी कहने की कोई आवशक्ता नहीं आप चलिए यहां से अब विजय नगर में नहीं लिखाए फिर भी हमें दोशी कह रही है संदे महराणिया एक दीमत की भाती होता है जो मस्बूत से मस्बूत रिष्टे को भी खोखला कर देती और किसी भी बैत के पास इसका उप्चार नहीं होता है महराज की जय हो महामंद्री जी शमा चाहते हैं महराज परन्तु अकस्मात हमें इस प्रकार देखकर आप विछलित तो नहीं होगे नहीं महामंद्री जी आप तो अतियंत उचित समय पर आएं बताए महराज दरवार में धंबीर समस्य आ गई है और आपकी उपस्तिती अनिवारिया है तो फिर हम अके लिए क्या करेंगे हम भी जाएंगे महराज कृष्ण देवराय की महराज कृष्ण देवराय की महराने चिन्नागवी की महराने तिरुमलंबा की ज़िए उडिसा राजकुमारी जगन मोहिनी की ज़िए उडिसा राजकुमारी जगन मोहिनी जी आप भी आसन गरन कीजिए कि यहां आई हां मंत्री जी परंथ वो तो पड़ित रामा कृष्ण का स्थान है कोई बात नहीं महाराज हमें तो आपके चन्नों के पास स्थान मिल जाए वो भी हमारे लिए बहुत है रुकिये राजकुमारी जगन मोहिनी आप यहां बैठिये हमारे साथ नहीं दीदी इसकी कोई आवश्यक्ता नहीं है हम वहां महाराज की चन्नों के पास अपना स्थान गहन कर लिए हम आपसे कह रहे हैं न आप यहां कर बैठिये राजकुमारी जी आप क्यों संकोच कर रही है जाए जाकर दोनों महारानियों के बीच में बैठ जाए अब संकोच तो रानियों को करना पड़ेगा क्योंकि वो गुरुजी क्यों, क्यों दो बुकी शियर्मियों के बीच में एक चालाग लोबडी को भेज रहे हो फांस जाएंगे गुरुजी, इसलिए शांत रहिए, जादा ठेंटे मत केजिए ये तो आपका इस्थान्जमी महराज दरबाल के पहर लगवा देंगे हाँ आपका इस्थान्जमी महराज आज की कारवाय आरम कीजए जो आग्या महराज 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 मुझे पचा लिजे महराज मुझे ये मूर्ख अभी तक यहीं मनरा रहा है मुझे पचा लिजे क्या बात है मठ्री परसाद महुदे क्या हुआ महराज हमें उस उस गलती से पचा लिजे जिसे कोई कोई इंसान दोदोपार करता है मठ्री परसाद जी आप किस गलती का उलेक कर रहे हैं विवा मठ्री परसाद दर्बार में अपनी कला का मंचन करने और अपनी बात कहने में बहुत अंतर होता है कला का मंचन करने में आजादी होती है परन्तु अपनी बात को मुर्मा फिराकर कहने में समय के बरबात ही होती है समझे पुरुवर आपके विजयनेगर में आपके इस्त्री हमारे पीछे आपके विजयनेगर की एक सुन्दर इस्त्री हमसे विवा करना चाहती है सुन्दर इस्त्री वह भी विजयनेगर की मठ्री परसाद यदि विजयनेगर की इस्त्री ने तुमें विवा के ये चुना है तो यू समझ लोग की भागे ने स्वयम तुमें विभा का लड्डू खिलाने के लिए चुना है तो बस मूँ खोलिए और सुक भोगी पूरुवर विभा कोई खेलतु है नहीं कि जिसका बार-बार जब मन चाहा खेलने लगे और कि अफके कहने का अर्थ्थ क्या है मत्रीप्रसाइद् जमादय मेरे कहने का निये है कि मैं जी विवहीत हूँ और जिस इस्तरी से मेरा विवा हुआ है वो कलरीपेक्ड़ू मैं निपुंढ है हाँ वो क्या होता है किanha दुवर ये एक विशिष्थ प्रकार की युद्ध कला है, जो अत्यांती, खातक होती है. हाँ, तो फिर शीखर विवा कर लो, इससे पोर्व की तुमारी पत्नी का वो, काले का पट्टू. कलरी पट्टियू? हाँ, वहीं, कलरी पट्टू का घातक वार, तुमारे लिए प्रान घातक से दो, दूसरे विभा का आनंद ले लेगे। अब देखिए, पती की गलती हो या ना हो, पत्नी के वार से कोई नहीं बच सकता. सत्यमचट! गुरुवर, आपने जिस शस्त्र से मेरे और महाराज के मध्य संदे का बीज बोया था, अब ने उसी शस्त्र से पलटवार करूँगा. मठ्री प्रसाद महुद आई, आप हमें बताइए कौन है वो उस्त्री जो आपसे विवाग करना चाहती है? महाराज वो इस्त्री जो मुझसे विवाग करना चाहती है, उसका नाम… स्वामी! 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 कहा है मेरे स्वामी? जिनके प्रेव में मैं लील हो गई हूँ. ए, सौधामी! ये जैमाला, उनके कले में पहना कर, हम अपने प्रेव की जैजैकार करना चाहते हैं. कहा है स्वामी? ऐसा लग रहा है, जिसे विजयनगर में चारो और प्रेव फैला हुआ है. अगर ऐसा ही रहा, तो शीग्रही विजयनगर का नाम बदल कर, प्रेव नगर रखना पड़ेगा. स्वादामिनी देवी, क्या हो रहा है? आपके हाथो में जैमाला, जाती क्या हैं आप? महराज, क्षमा कीजिए, आज हम इस दर्बार में स्वयम को अपने देवता को अर्पित करने आये हैं. हमारे देवता, स्वामी, देवता इधर आईए ना. ये जैमाला, आप ही की प्रतिक्षा कर रही है, कहा है आप? आईए ना. नहीं, नहीं. स्वादामिनी, स्वादामिनी देवी, ऐसा मत करिये ना. हमारा कहने का ताथ पर यह है कि आप एक राज नर्द की हैं, अपने पद की गरिमा का ख्याल तो रुखिए. जिनके मस्तिष्क में गरिमा की गर्मी होती है, उनके हिर्दे प्रेम की तपन को कभी नहीं समझ सकते. गुरुवर. देखे, देखे, स्वादामिनी, देवी. स्वादामिनी, हम है तत्थू, तुमारे तत्थू. कहकर हमें गुरुवर किसी और को न बना उवर. क्या कहा गुरुवर? तत्थू? तत्थू? देख, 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 थू, थू, थू! कितना खिर्णात मक्त रिश्य है, हमसे नहीं देखा जा रहा है. कोत्वाल, इस मच्री परसाद को बंदी बना लो, डाल दो कारा ग्रह में. सब गल्ती इसकी है. जी आचारे. रोत्वाल, शान्त, शान्त हो जाए, गुरुवर. किसी भी विशे में तंपूर्ण जानकारे लिए बगैर हम कैसे को निर्ने ले सकते हैं. मठ्री परसाद महुत है, आप यहाँ ही है. जी, जी, महराद. हाँ, तो मठ्री परसाद महुत है. आप हमें बताइए कि सौधामेनी देवी आपके प्रेम में कैसे पड़ गई? महराद, मुझे कुछ भी ग्यात नहीं है. कैसे ग्यात नहीं है? मठ्री परसाद कहीं तुमने सौधामेनी देवी के समक्ष अपनी कला का प्रदर्शन तो नहीं किया? जी, गुरुवर्द किया तो था. और इनकी कला का मंचित प्रदर्शन देखकर हमें प्रेम ज्यान प्राप्थ हुआ. और हमारे भटकते हुए हिर्दय को तृप्ती प्राप्थ हुई. प्रेमकला स्वामी, ये जैमाला लिये लिये हमारे हाथ दुख गल है. कृप्या इसे अपने गले में धारण कर इसे मुक्ती प्रदान कीजिए. नहीं. हाँ? नहीं. महाराज. मत्री प्रसाद मौनादाय, आप हमें ये बताईए, संक्षेप में, कि आपने किस कथा का मंचन किया था? महाराज, उस कथा में एक राज नर्तकी कटपुतली का खेल दिखाने वाले कलाकार के प्रेम में पढ़ जाती है. ये ही तुमारी सब्सब्री गलती है, कटपुतली वाले. अब कथा में प्रेम दिखाओके, तो भई कोई वो देखने वाला तुब जहमेला लेकर ही पिछे आएगा ना तलवार लेकर थोड़ी ना आएगा. महाराज, आपको तु ग्या थे. ये कटपुतली वाला इतना सजीव प्रद्रशन दिखाता है, कि दर्शक इसे सत्यमान बैठते हैं, इसलिए महाराज, ये मठी पर साथ दोशी है. सत्यका आपने गुरुवर, इनी की खथा सुनकर तो पंडित रामकृष्ण की अम्मा जी यहां आ गई थी, उनकी शिकायत लेकर. सत्य बचन महाराज. और कोत्वालन देवी भी तो आ गई थी, इनी की खथा सुनकर अपने पती पर संदेख कर रही थी? जी, महाराज. और ओकी क्या बात क्या ज़ता है? भी प्रे calculate भी तो इनी की कता से प्रफावित होकर पंडित रामकृष्ण को वाचा. पंडित रामकृष्ण पर संदेख करने लगे थे. सत्य बचन महाराज! महाराज, पंदित रामा कुछन का व समध्न हो नहीं सकता he अधान आधान ने पंडित रामा कुछन को बिना किसी कारण के निश्का सिफ कर दिया है सथ्य माराच नई नई नहीं माहराच सत्य वच्चन वह नगा दो सत्य वच्चन माहराच तो सत्य है माहराच गुरुजी मानना पड़ेगा क्या यही कि आप बंडित रामा कृष्णा को फसाने के लिए फंदातों एकदम साही बुनते हो पर अंतु फिर पताने क्या हो जाता है कि स्वेमी उस फंदी में जोल जाते हो नहीं धनी मनी आज हम बंडित रामा कृष्णा से जीतने के लिए सवदामनी को हार नहीं सकते ना कुछ किल जी गुरुजी ने तो सवदामनी आपके हाथ से गई अधभुद गुरुवर अधभुद महराज आपने गुरुवर को धन्यवाद दिया एक धन्यवाद मैं भी आपको देना चाहती हूं अब आप मट्री जी को आदेश दीजिए ताकि ये हमें अपनी पत्नी के रूप में स्विकार कर ले है असा दामनी देवी जी आप थेरी रखी हम है ना हमारा कहने का तात पर यह है कि हम आपके लिए योग्यवर और शिटूंगेंगे गुरुजी गुरुजी सुझी ना इनके योग्यवर के लिए आपको कहीं और अधिक खोजिना नहीं पड़ेगा हाँ गुरुजी हम आपके निकटी है धनी और मनी मच्री प्रसाद महुद आई हमें एक बात समझ में नहीं आई आप अपनी स्वयम की अद्भूत कला की क्षमता से परिचित है तो फिर आपने ऐसी कथा का ताना बाना क्यों गुना जिसमें आप स्वयम फज गए महराज ये कथा मैंने नहीं लिखी है ये कथा तो स्वयम पंडित रामा क्रिश्णा ने लिखी है क्या उनके कत्तामस्वार ही मैंने इस कथा का मंचन सौधामिनी देवी के समक्ष प्रस्तूत किया पंडित रामा क्रिश्णा माहा मंत्री जी कि जिस तलदल में पंडित रामक्रिश्णा फसे हैं उससे बहार निकलने के लिए उनका ऐसा करना सवभाविक था पंडित रामकृष्णा महराज आप भुल रहे हैं आप ही ने पंडित रामक्रिश्णा का निश्काश्ण किया है हम जानते हैं गुरुवर और हम यह भी जानते हैं कि पंडित रामकृष्णा इस समय यहाँ पर इसी राध दर्बार में उपस्तित है आईए पंडित रामकृष्णा हमारे समक्ष आईए चिपने की आवश्यक्ता नहीं है देखिए सौदामेनी देवे आई है एक समस्या लेकर समाधान कीजिए इसका उसे कि वाद समय इसके थाधान की बाहत रामकृष्णा आई उसे देखिए लेखिए. झाल झाल